आज ही doubtnet आप download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ Download now हमसे बूचा गया कि comb plates इन में से किसका characteristic feature है और animal kingdom के हमें फाइला दिये हुए है तो ये हमारा correct answer यहाँ पर तीनो फोरा हो जाएगा तीनो फोरा एक ऐसा फाइलम है जिसमें हमने कैसे animals को प्लेस किया है पहली बात वो diplo-blastic होंगे मतलब उनके पास endoderm और ectoderm होंगी embryonic layers में लेकिन इनके बीच की जो mesoderm है यह absent होगी इसके बाद इनकी body की जो organization है वो tissue level की है इनके पास कोई organ तो नहीं होगा लेकिन जो similar functions perform करने वाले cells है वो एकठे रखे गए हैं tissues के अंदर इसके बाद जो symmetry है इनकी body की वो radial type की होगी इसका मतलब है इनकी central axis से पास करते हुए किसी भी plane के through हम इनकी body को दो identical parts में divide कर सकते हैं अब ये दीनो characteristics टीनो फोर्स निडेरिया के साथ भी share करते हैं निडेरिया फाइलम के साथ लेकिन इनमें फरक ये है कि टीनो फोर्स जो होते हैं वो exclusively marine है सिर्फ सी वाटर में टीनो फोर्स हमें मिलेंगे जबकि निडेरियान फ्रेश फोर्टर भी होते हैं जिसका example हमारे पास सबसे common हो जाता है हाइडर का जीनस इसके अलावा टीनो फोर्स में हमें बायो ल्यूमिनेसेंस की property मिलेगी इसका मतलब है कि वो light emit कर सकते हैं तो जो हमारे टीनो फोर्स फाइलम है पे एक्स्टरनल रोज में आठ रोज में सीलिया अरेंजड होते हैं और इनी को हम इसकी कोंब प्लेट कहते हैं और इनकी कॉडिनेटेड मुव्मेंट की वज़ए से ये लोको मोशन करता है तो यहां पर हमारा क्वेशन है प्रेसंस कोंब प्लेट इस थे करेक्टरिस्टिक फीचर और अंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फाइलम टीनो फोरा और इस वाइब आर अलसो कोंब जेली क्लासिक स्टूल सलेके नीट इए जेही मेंस और अद्वांस के लेवल तक